जिस तरीके से आंदोलन चल रहा है, कई साल पहले भी इसी तरीके का आंदोलन था, अचानक आंदोलन एक बार फिर शुरू हुआ है, सड़कों पर किसान है, इसकी क्या वजह मानते हैं आप?
देखिए, किसानों के हितों की जहां तक बात है, ये सरकार पूर्ण रूप से ओपन है कि हम उसका समाधान निकाल सकते हैं, हम उसके लिए तैयार हैं। पर यदि राजनीति से प्रेरित होकर के और अपने महत्वाकांक्षा को लेकर के कुछ राजनीतिक दल यदि अपने हितों की रक्षा के लिए इसका उपयोग करेगा तो किसानों का अहित होगा और हम किसानों का अहित नहीं चाहते।
कौन से राजनीतिक दल इसके पीछे आप मानते हैं?
अभी तो कांग्रेस जैसे दल जिस, जिसने अपने निकम्मे होने का आ, कई उदाहरण प्रस्तुत किया है और उसके कार्यकाल में किसानों के अहित हुए हैं, किसानों का नुकसान हुआ, वो सारे डॉक्यूमेंट्स में सबके जानकारी में है कि आज जहां कांग्रेस के कार्यकाल में सत्ताईस हजार करोड़ का बजट था, एक लाख चौबीस हजार करोड़ का बजट हो गया। किसानों पर के साथ सीधे उनके अकाउंट तक हम राशि पहुंचाने में कामयाब हुए हैं और सभी चीजों में किसान प्रोत्साहित होकर के उत्पादन बढ़ाया। हमें, हम किसानों पर गर्व करते हैं इस बात को लेकर के कि पिछले दस वर्षों में जो प्रोत्साहन हमने दिया उसके वजह से किसानों का उत्पादन बढ़ा और एमएसपी ढाई गुना एमएसपी पर खरीद हुई।
सर, ग्राउंड लेवल पर आप आपने रिपोर्ट लिया होगा, किस तरीके की रिपोर्ट आ रही है? क्या माहौल को भी बिगाड़ने की कोशिश हो सकती है?
कुछ इस तरह के लोगों के बारे में जानकारी मिल रही है जो जो इसके बीच में घुस करके हिंसा फैलाने की कोशिश करेंगे। तो मैं आम किसान से निवेदन करता हूं कि इनके ऐसे मामले से बचें।
धन्यवाद, धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। कैमरामैन राकेश नेगी के साथ रवि सिंह, दिल्ली, News18 इंडिया।